दोहजार निस शुरू हो गया है और ये नया साल हमारे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है और इस साल में गटने वाली घटनाओं के फ्यूचर में बड़े कॉंसिक्वेंस होने वाल है लेकिन मैं यहाँ पे नेस्टर डेमेस या किसी जोतिस सास्तर के अनुरूप नहीं लेकि सिदर प्रेडिक्शन्स ओफ टूथाउजन एंट्टीन तो शुरूआत करते हैं अपने ही देश से भारत जान्यवारी दोहजार उन्निस में चंदरयान टू लांच कर देगा और इसके बाद भारत सक्सेस्पुली मून पर यान बेजने वाला दूनिया का चोथा देश बन लांच करेगी यह चीनी ट्रांसपोर्ट में एक बहुत बड़ी क्रांती कहलाएगी और सुरुआत में इसे सेंगाय और बेजिंग में लांच किया जाएगा और इसी साल जनुवारी के एंड तक एक बड़ी खबर ये भी आने के चांसिस है कि भारत की सबसे बड़ी यूट यूटूब चैनल प्यूडी पाई को डिफिट करके दुनिया की सबसे बड़ी यूटूब सब्सक्राइब चैनल बन जाएगी और इसी साल फेबरुआरी या मार्च में सेंसंग कंपनी अपना क्लेम किया हुआ दुनिया का सबसे पहला फोल्डेबल फॉन लांच कर देगी इस फॉन के स्क्रीन टेबलेट जितनी बड़ी होगी फोल्ड हो सकेगी और आगी पीछे दोनों स्क्रीन होगी और अकोर्डिंग टू रूमर्स जिसका नाम दिया गया है सेंसंग गैलक्सी एक्स इसी साल थाइलेंड अफगानिस्तान और इंडोनेसिया जैसे विशो के कई सारे देशों में जनरल इलेक्शन होगे लेकिन पूरी दुनिया की नजर मन रही होगी भारत के जनरल इलेक्शन पर और 2019 में होने वाले भारत के लोकसवा चुनाव आने वाले समय में भारत के लिए सबसे महत्पूर्ण होगे इसी साल में तक इसराइल मून पर स्पेसक्रा में बड़े स्ट्राम्स, तूफान और बवंदर उठने की संभावनाय है वेधर कंडिशन थोड़ी सी क्रिटिकल हो सकती है लेकिन आल विल बी इन दे कंट्रोल 2019 में ब्रिटन ओफिशली यूरोपीन उनियोन से अलग हो सकता है लेकिन अगर सब्बे देश चाहे तो ये नियने तल भी सकता है यूरोपीन उनियोन के देश अपनी घड़ी में साला ना दो बाल टाइम चैंज करते थे जिसमें विंटर और समर के टाइम में घड़ी में एक एक गंटे को आगे या पीछे किया जाता था लेकिन इस साल से यूरोपीन देश अपनी घड़ी में साला ना सिर्फ एक बार ही टाइम चैंज करेगे इस साल बॉलिवड में 50 करोड रूपे से ज़्यादा बजट की 100 फिल्में आएगी जिसमें 1000 करोड रूपे वाली महाबारत सबसे बड़े बजट की फिल्म होगी इस साल भी भारत का सबसे तेजगते से प्रोग्रेस करने वाले देश का खिताब बरकरार रहेगा इसी साल यूरोप में सेल्फ राइव कारे आ चुकी होगी और भारत के मार्केट में इलेटरिक कारे च्छा जाने की पूरी संभावना है इसी साल अक्टोबर मेने में भारत महात्मा गांधी की 150 फी जन्मी जहनती सेल्बरेट कर रहा होगा और इसी साल अक्टोबर तक भारत में 111 मिलियन टॉलेट्स बन चुके होगे ये हियूमन हिस्टरी में टॉलेट मेकिंग का सबसे बड़ा रेकोड होगा तो दोस्तों 2019 से आप क्या चाते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताए और इस वीडियो को हो सके इतने लाइक और हो सके इतने शेयर करें और मैंने शुरू किया है एक नया चनल डगोसाई जिससे आपसे रूबरू होड़ सकू जिसवे जाके उसे जरू सबस्क्राइब करें और आपके और आपके परिवार को नय साल की धेर सारी बताईया अपना बहुत सारा ध्यान दखे Have a good day, take care